नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में संविदा पर कार्यरत महिलाओं को मिलेगा मातृत्व अवकाश। Jharkhand में संविदा पर कार्यरत महिला कर्मियों को भी अब मातृत्व अवकाश का लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसे स्वीकृति दे दी है। पहले संविदा पर नियुक्त महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश का लाभ देने का प्रावधान नहीं था। यह मामला पिछले दिनों मुख्यमंत्री के संज्ञान में आया तो उन्होंने संविदा कर्मियों को भी इसका लाभ देने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। मुख्यमंत्री की स्वीकृति के बाद अब वैसी महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश का लाभ मिलेगा जिन्होंने पिछले 12 महीने में 80 दिन संविदा पर काम किया हो। उन्हें 180 दिन का मातृत्व अवकाश मिलेगा। हालांकि यह लाभ केवल पहली दो संतानों पर ही मिलेगा। मातृत्व अवकाश के दौरान महिलाओं को वही राशि मिलेगी जो छुट्टी पर जाने से पहले अंतिम संविदा में मिली थी। Jharkhand में दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए मिल्क रूट बनाया जाएगा। Jharkhand के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि मिल्क रूट बनाकर सारवा और सोना राय ठाडी में गायों का वितरण किया जाएगा। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने क्षेत्र भ्रमण के दौरान सारवा बस स्टैंड पर ग्रामीणों की समस्याओं को सुनने के क्रम में यह जानकारी दी। उन्होंने कहा, दूध की खरीदारी में किसानों को अलग से तीन रुपये बोनस दिया जाएगा। उन्होंने बताया है कि Jharkhand मिल्क फेडरेशन के द्वारा देवघर डेयरी के इंचार्ज मिलन कुमार मिश्रा और कर्मी कौशलेंद्र कुमार के द्वारा सारवा और सोनरया ठाडी के 25 गांवों में इसको लेकर सर्वे का कार्य किया गया। कृषि मंत्री ने बताया है कि दोनों प्रखंड में 5000 लीटर दूध के कलेक्शन का लक्ष्य रखा गया है। इसके लिए कलेक्शन सेंटर बनाया जाएगा। इस दौरान ग्रामीणों ने हटिया शेड की मरम्मत कराने की भी मांग की है, जिस पर कृषि मंत्री ने अविलंब मरम्मत कराने का आश्वासन दिया है। गढ़वा में श्रद्धालुओं ने निकाली भव्य कलश यात्रा। गढ़वा जिले के डंडई प्रखंड क्षेत्र के तसरार पंचायत में सावन के पावन अवसर पर तसरार, चकरी, टोरी, कला गांव सहित अन्य गांव के श्रद्धालुओं ने गाजे बाजे के साथ भव्य कलश यात्रा निकाली। कलश यात्रा में महिला, युवतियां, नौजवान समेत बच्चे जोगिया पहाड़ी शिव मंदिर प्रांगण में जमा हुए। इसके बाद श्रद्धालुओं की टोली ने शिवालय से विधिवत पूजा अर्चना कर कलश यात्रा शुरू की। बता दें, श्रद्धालु जोगिया पहाड़ी शिव मंदिर से करीब पाँच किलोमीटर दूर अवस्थित निमिया खाड़, दानरो नदी और सरस्वती नदी के संगम स्थल से पवित्र गंगा जल कलश में भरकर जरही संकट मोचन हनुमान मंदिर, तसरार टोरी कला गांव का भ्रमण करते हुए जय शिव बोल बम के नारे लगाते हुए टोरी कला स्थित जोगिया पहाड़ी शिवालय में पहुंचे। जैक द्वारा संचालित होने वाली परीक्षाएं हो सकती है प्रभावित। Jharkhand में इस माह जैक द्वारा संचालित कई परीक्षाएं होना प्रस्तावित है, लेकिन ये सभी परीक्षाएं प्रभावित हो सकती है। इसकी बड़ी वजह जैक सचिव का पद खाली होना है। ज्ञात हो कि जैक सचिव मनदीप सिंह 30 जून को अपने पद से सेवानिवृत्त हो गए थे।
तब से लेकर जैक के नए सचिव को लेकर कोई घोषणा नहीं हुई है। सचिव का पद रिक्त होने से कई कार्यों में परेशानी हो सकती है। Jharkhand में इस माह मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति प्रवेश परीक्षा, मैट्रिक इंटर संपूरक परीक्षा और इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय प्रवेश परीक्षा प्रस्तावित है, लेकिन ये सभी परीक्षाएं अपने तय समय पर हो जाए, फिलहाल इसकी संभावना कम लग रही, क्योंकि परीक्षा के लिए जारी प्रवेश पत्र में सचिव का हस्ताक्षर होता है। बिना इसके कोई परीक्षाएं संचालित नहीं होती है। मानसून अलर्ट पर Jharkhand पुलिस, जंगलों और बीहड़ों में विशेष सतर्कता। नक्सल अभियान में लगे अफसरों और जवानों के लिए मानसून हमेशा एक बड़ी चुनौती बनकर आता है। बता दें, Jharkhand पुलिस के लिए इस वर्ष का मानसून बेहद ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अथक प्रयास और अदम्य वीरता दिखाते हुए Jharkhand पुलिस ने केंद्रीय बलों के साथ मिलकर बुढ़ा पहाड़, टाई जंक्शन, पारसनाथ और बुलबुल जैसे घोर नक्सल प्रभावित इलाकों से नक्सलियों को खदेड़ने में कामयाबी पाई है। मानसून के दौरान इन इलाकों में परिस्थितियां बिल्कुल विपरीत हो जाती है। इस विपरीत परिस्थितियों का कहीं नक्सली फायदा न उठा ले, इसका विशेष ध्यान रखा जा रहा है। इसे लेकर खुफिया अलर्ट भी जारी किया गया है। ऐसे में विषम परिस्थितियों के बावजूद इस बार के मानसून में भी Jharkhand के बीहड़ों में जवानों ने डेरा डाल दिया है। इस मानसून में भी नक्सली से लेकर सांप, बिच्छू और मच्छर सुरक्षा बलों की परीक्षा लेंगे। बीजेपी के पूर्वोत्तर राज्यों के प्रदेश अध्यक्षों की बैठक में हिस्सा लेने गुवाहाटी गए बाबूलाल मरांडी। बीजेपी के पूर्वोत्तर राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष और संगठन महामंत्रियों की बैठक गुवाहाटी में पाँच और छह जुलाई को है। बैठक में हिस्सा लेने के लिए Jharkhand के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेता गुवाहाटी पहुँच गए हैं। बाबूलाल मरांडी गुवाहाटी की बैठक के बाद दिल्ली जाएँगे, जहाँ आठ और नौ तारीख को बीजेपी के कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। उसके बाद वे रांची लौटेंगे। पार्टी सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार गुवाहाटी में बीजेपी के पूर्वोत्तर राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष और संगठन महामंत्रियों की बैठक में हिस्सा लेने के लिए Jharkhand के नवनियुक्त प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी पहुँच गए हैं। बैठक में प्रदेश के लिए रणनीति, मोदी सरकार के नौ साल पूरा होने पर चलाए गए कार्यक्रम की समीक्षा, पार्टी के राज्य में आगे की रणनीति और मिशन 2024 के लिए पूर्वोत्तर राज्यों में बीजेपी की योजना जैसे तमाम विषयों पर चर्चा होने की संभावना है। धनबाद में दो गुटों में खूनी संघर्ष। Jharkhand के धनबाद जिले के झरिया थाना क्षेत्र में आज सुबह चंदमारी लोडिंग पॉइंट पर दो गुटों के बीच जमकर हंगामा हुआ। इस दौरान बात इतनी बढ़ गई कि कई राउंड फायरिंग भी हुई है। साथ ही दोनों पक्षों के बीच जमकर पत्थरबाजी भी हुई। वहीं घटना के बाद आसपास के पाँच थानों की पुलिस ने मौके पर पहुंचकर हालात को संभाला। फिलहाल मौके पर तनाव की स्थिति बनी हुई है। इस घटना को देखते हुए पूरे क्षेत्र में भारी संख्या में पुलिस बल तैनात है। दरअसल चांदमारी कोयलरी के लोडिंग पॉइंट पर बीते कई दिनों से लोडिंग को लेकर दो पक्षों के बीच विवाद चलता आ रहा था। आज सुबह ही दोनों पक्षों के बीच विवाद हुआ और देखते ही देखते लोग उग्र हो गए।
Jharkhand में वज्रपात से 10 लोगों की मौत, सात मवेशी भी चपेट में आए। पिछले 24 घंटा में Jharkhand के लगभग सभी जिलों में जमकर बारिश हुई है। मंगलवार को बारिश के दौरान आसमान से बिजली कहर बनकर गिरी। इस वज्रपात में राज्य के अलग अलग हिस्सों में करीब 10 लोगों की मौत हो गई। वहीं कई मवेशी भी वज्रपात की चपेट में आ गए। आज भी Jharkhand के कुछ जिलों में वज्रपात के साथ बारिश हो सकती है। वहीं सात से आठ जुलाई को भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। Ranchi में आदिवासियों ने यूसीसी के खिलाफ दिया धरना। Ranchi में आदिवासी अधिकार मंच के बैनर तले आदिवासी सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ताओं ने यूनिफॉर्म सिविल कोड यूसीसी के विरोध में राजभवन के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया। इस धरना प्रदर्शन के माध्यम से आदिवासियों ने यूसीसी लागू हो जाने से आदिवासियों के सामने आने वाली परेशानियों पर चिंता व्यक्त की। धरना प्रदर्शन में पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव भी मौजूद थी। बातचीत के दौरान उन्होंने कहा है कि यूसीसी लागू करना भाजपा के चुनावी एजेंडा में है। जब भी चुनाव की बारी आती है, यह मुद्दा गर्म हो जाता है। एक बार फिर से यूसीसी का मुद्दा पूरे देश में गर्म है। अगर केंद्र सरकार यूसीसी लागू करती है तो यह आदिवासियों के विशेष अधिकारों का हनन होगा। आदिवासियों को संविधान में विशेष अधिकार मिलता है। हिंदू मैरिज एक्ट के तहत आदिवासियों की शादी नहीं होती है। पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा को मिली बड़ी राहत। Jharkhand कैडर के निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा को सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी राहत दी है। दरअसल बुधवार को अभिषेक झा की ओर से दायर अग्रिम जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। जस्टिस संजय किशन कौल और सुधांशु धुलिया के बेंच में सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने अभिषेक झा को अग्रिम जमानत दे दी है और उनके खिलाफ किसी भी तरह की पीड़क कार्रवाई पर रोक लगा दी। बता दें कि इससे पहले कई बार कोर्ट ने अभिषेक झा की अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी थी। अभिषेक झा ने अग्रिम जमानत के लिए पहले Jharkhand हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी, लेकिन हाई कोर्ट ने सुनवाई के बाद याचिका खारिज कर दी थी। इसके बाद उसने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। मालूम हो कि ईडी मनरेगा घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूजा सिंघल और उनके पति आरोपी हैं। सात से आठ जुलाई को Jharkhand में भारी बारिश। Jharkhand में मानसून सक्रिय है। कई जिलों में पिछले 24 घंटे में जमकर बारिश हुई है। आज भी कुछ जिलों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश का अनुमान है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक सात और आठ जुलाई को राजधानी और उसके आसपास के जिलों में भारी बारिश हो सकती है। इस दौरान गर्जन और वज्रपात की आशंका है। इसे लेकर मौसम विज्ञान केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र ने सात और आठ जुलाई को संभावित बारिश को देखते हुए लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। विभाग ने यह भी बताया है कि बारिश के बाद अधिकतम तापमान गिर सकता है। Ranchi पटना वंदे भारत एक्सप्रेस में हर दिन नब्बे प्रतिशत सीटें हो रही बुक। 28 जून से शुरू हुआ Ranchi पटना वंदे भारत ट्रेन का सफर यात्रियों को खूब भा रहा है। ट्रेन के रोमांचक सफर और मिल रही सुविधा को लेकर यात्री खुश हैं।
ट्रेन में यात्रियों का फीडबैक लेने के लिए रेलवे के कमर्शियल विभाग के अधिकारी को नियुक्त किया गया है। अधिकारी के अनुसार ट्रेन में रांची से पटना के लिए प्रतिदिन नब्बे प्रतिशत सीटें यात्री आरक्षित करा रहे हैं। यह ट्रेन सुबह सात बजे पटना से चलकर दोपहर एक बजे रांची पहुंचती है। वहीं रांची से ट्रेन शाम चार बजकर पंद्रह मिनट पर रवाना होती है और रात दस बजकर पाँच मिनट पर पटना पहुँच जाती है। ट्रेन में चेयर कार का किराया ग्यारह सौ पचहत्तर रुपये कैटरिंग चार्ज के साथ व एग्जीक्यूटिव क्लास का किराया इक्कीस सौ दस रुपये कैटरिंग चार्ज के साथ है। ट्रेन में कुल पाँच सौ छियालीस सीटें हैं। वहीं जनशताब्दी ट्रेन पटना से सुबह छः दस पर रवाना होती है और दोपहर एक पचपन पर रांची पहुंचती है। वहीं रांची से ट्रेन दोपहर दो बजकर पच्चीस मिनट पर रवाना होती है और रात दस पच्चीस पर पटना पहुंचती है। ट्रेन में लगभग अठारह सौ सीटें हैं। टू एस का किराया रांची से पटना का एक सौ पंचानवे रुपये और चेयर कार का किराया छः सौ पचास रुपया है। धन्यवाद।